नमस्कार, आप देख रहे हैं वी Time News. बढ़ते हैं झारखंड की खबरों की ओर।
गुमला में उपायुक्त सुशांत गौरव ने गुमला के शहरी क्षेत्र स्थित indoor stadium, Gandhi park, Albert Ekka stadium, नए बन रहे लाइब्रेरी इत्यादि का औचक निरीक्षण किया। निरीक्षण के क्रम में जहां ग्रामीण विकास विशेष प्रमंडल के कार्यों को देखते हुए उपायुक्त ने असंतोष जाहिर किया, साथ ही उपायुक्त ने जिला परिषद के कार्य को सही पाया, जिसके बाद उपायुक्त ने स्टेडियम का निरीक्षण किया, जिसमें विशेष प्रमंडल के सहायक अभियंता को कड़ी फटकार लगाई। स्टेडियम दो के कार्यों की गुणवत्ता खराब होने के कारण कनीय अभियंता ग्रामीण विकास विशेष प्रमंडल की कार्यों की जांच करने के निर्देश उपायुक्त ने दिए हैं। साथ ही कनीय अभियंता को वेतन अगले आदेश तक रोक लगा दी। इस दौरान कचरी परिषद में चल रही कार्य जो जिला परिषद से कराई जा रही है, उसके सहायक अभियंता ए रहमान को उपायुक्त ने निर्देश देते हुए कहा कि 2 सितंबर तक रोड निर्माण करें। साथ ही जिला परिषद के सहायक अभियंता को उपायुक्त ने स्टेडियम में नाले की सफाई और स्टेडियम से कचरे को हटाने का निर्देश दिया है। वहीं दूसरी ओर बख्तर साय मुंडन सिंह स्मृति भवन की जर्जर अवस्था को देखते हुए डीसी ने असंतोष जताया और जिला परिषद के सहायक अभियंता को इसका प्रकरण तैयार करने की बात कही। इसके अलावा उपायुक्त ने नए बन रहे लाइब्रेरी, बार एसोसिएशन, विकास भवन के अन्य दफ्तरों का भी निरीक्षण करते हुए आवश्यक दिशा निर्देश दिए।